हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स अचार। तो अचार आपने आम नींबू के बनाए होंगे, कटहल के बनाए होंगे, बहुत सारी चीज़ों की अचार बनती है, लेकिन आज हम बनाने वाले हैं mater ke achaar. तो आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं mater ke achaar किस तरह से बनते हैं और इन्हें बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये बहुत ही tasty बनती है, आप इसे रोटी के साथ, दाल चावल के साथ खाएं, ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप वीडियो पूरा देखिएगा और देखने के बाद ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ हम matarkaacharbanana रहे हैं, तो हमें मटर लेना होगा। तो यहाँ मैंने एक कप मटर लिया है, ये देखिए इसे मैंने छील लिया है। और अभी तो मटर का सीज़न है, मार्केट में बहुत मटर आ रहे हैं और सस्ते भी मिल रहे हैं, तो आप एक बार ज़रूर बनाएं। तो सबसे पहले एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें पूरा मटर को डाल देंगे। मटर को डालने के बाद इसमें पानी डाल के हम मटर को पहले अच्छे से धो लेंगे। तो मैं यहाँ पानी डाल दे रही हूँ। तो छीलने के बाद मटर को हमें धो लेना है, क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ की अचार बनाते हैं फ्रेंड्स तो उसमें साफ़ सफाई का पूरा ध्यान देना पड़ता है, तभी अचार लंबे समय तक टिकती है, नहीं तो फिर ख़राब हो जाती है। तो अभी मैंने यहाँ ठंडा पानी, नॉर्मल पानी डाला है। अब इसे अच्छे से धो लेंगे हाथ से और इसे हम वापस से प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने धो लिया और धोने के बाद इसे निकाल लेना है। तो पहले पूरा निकाल लेते हैं। तो मैंने पूरा निकाल लिया। मार्केट से लाने के बाद में, मटर छीलने के बाद में ज़रूर उसे धोएं। अब उसके बाद मैंने फिर से वापस पानी लिया, ये ठंडा पानी ही है। अब इसे गैस ऑन करके मैंने चढ़ा दिया। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच चीनी। ये देखिए ये चीनी है। अब इसे डाल देते हैं इसमें और पानी को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। इसके बाद इसमें मटर डालेंगे। तो matarkaacharbanane समय आपको ये प्रोसेस करना ही है, तभी मटर का जो अचार है अच्छा बनेगा और मटर का जो कलर है वो काला नहीं पड़ेगा, वो हरा हरा ही दिखेगा आपको अचार बनने के बाद में। तो चीनी हमारा पानी में अच्छे से घुल गया है और मटर डालने के बाद में हमें एक से डेढ़ मिनट तक इसे उबलने देना है। तो पहले पूरा मटर डाल लेते हैं और गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसमें उबाल आने देंगे अच्छे से। तो पूरा मैंने डाल दिया। अब इसमें उबाल आने देते हैं। उबाल आने के बाद एक से डेढ़ मिनट हमें उबलने देना है और ऐसे चम्मच से चला लेना है इसे। तो अचार बनाने के पहले आप मटर को इस तरह से पहले एक से डेढ़ मिनट तक चीनी वाला पानी में उबाल लें। तो ये देखिए इसमें उबाल एकदम अच्छे से आ रहा है। ऐसे ही हमें उबाल आने देना है।
तो एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं उबलते हुए इसे। ऐसे चम्मच से बीच में ऐसे चला लेंगे। तो इस तरह से अचार बनाएँगे तो कलर एकदम अच्छा रहेगा मटर का, काला नहीं दिखेगा, नहीं तो अचार फिर काला काला सा दिखेगा, जो देखने में भी अच्छा नहीं दिखेगा और खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए हम ऐसे कर रहे हैं, चीनी वाला पानी में इसे उबाल रहे हैं। अब मैंने गैस को बंद कर दिया, डेढ़ मिनट हो गया है। अब इसे हम छान लेंगे। तो एक चाय छन्नी लें और उसमें डालते जाएं ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है पूरा निकल जाए। तो हमें इसमें पानी से इसे निकाल लेना है। आप चाहें तो इसे चम्मच से भी निकाल सकते हैं, चम्मच को ऐसे टेढ़ा करके। तो मैंने पूरा मटर निकाल लिया, ये देखिए। अब क्या करेंगे, हमें फ्रिज का ठंडा पानी लेना है, एकदम ठंडा पानी, और पानी को हमें मटर में डाल देना है। तो ये फ्रिज में रखा हुआ पानी था। तो जब इसे गर्म पानी से निकालेंगे मटर को, उसके बाद हमें इसे ठंडा पानी में डालना है। एकदम ठंडा पानी होना चाहिए। अब ठंडा पानी मैंने डाल दिया। ठंडा पानी में डाल के इसे हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, ऐसे चम्मच से ऐसे चला लेंगे और इसे हम 10 से 15 मिनट तक ठंडा पानी में रहने देंगे। उसके बाद हमें इसे पानी से निकालना है। और इधर देखिए मैंने मसाला लिया हुआ है। तो मसाले में हमें क्या-क्या डालना है मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है जीरा, आप मात्रा देख रहे होंगे। राई लिया है, सरसों, पीली सरसों डालना है इसमें। और यहाँ मैंने लिया है सौंफ, गोल मिर्च और ये मेथी के दाने। तो मसाला हमें तैयार करना है, तो इसे हम पहले थोड़ा सा भून लेंगे। गैस ऑन करके हमें पैन चढ़ाना है और पैन में हमें गर्म होने के साथ में ये पूरे जो मसाले हैं इन्हें हमें डाल देना है। तो पूरा एक ही साथ डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा 2-3 मिनट के लिए भून लेंगे। ज़्यादा हमें एकदम नहीं भूनना है, बस इसका कच्चापन चला जाए। तो मसाला भून के अगर आप अचार में डालेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आती है और अचार भी लंबे समय तक टिकता है। तो ऐसे हमें चलाते रहना है, ज़्यादा हमें इसे एकदम भूनना नहीं है। तो मसाला भी हमारा भून कर तैयार हो गया। मैंने गैस को बंद कर दिया। तो पैन अभी गर्म है तो ऐसे चलाते रहें और मसाले को भी एक प्लेट में हमें निकाल लेना है ताकि ये ठंडा होता, होते रहे। ठंडा होने के बाद में इसे हमें मिक्सी में डाल के दरदरा पीसना है, एकदम महीन नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा रहेगा। तो चलिए इसे पहले निकाल लेते हैं। तो पूरा पहले इसे हमें निकाल लेना है अच्छे से।
और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा फ्रेंड्स, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और बनाने में भी ज़्यादा ताम झाम नहीं है, आसानी से बन जाता है और बहुत ही कम टाइम में ये बन जाता है। तो मैंने यहाँ मसाला पूरा निकाल लिया, अब इसे ठंडा होने देते हैं। अब इधर मटर को हम एक सूती कपड़े के ऊपर निकाल लेंगे। तो पूरा हमें निकाल लेना है सूती कपड़े के ऊपर। इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अगर मटर में पानी रहेगा तो फिर आपका अचार ख़राब हो जाएगा। तो आप या तो पंखे के नीचे इसे रख दें। तो ये देखिए, मैं यहाँ जो चाय छन्नी होता है उसमें ऐसे निकाल के और कपड़े के ऊपर रख रही हूँ ताकि जो पानी है वो कपड़े में सूख जाए। और इसे हम पंखे के नीचे थोड़ा सा ऐसे फैला देंगे ताकि एकदम अच्छे से ड्राई हो जाए। तो ऐसे पूरा निकाल लेना है। धूप में ना रखें, पंखे के नीचे ही रखें। तो ये मटर पूरा हमारा निकल गया और इसे मैं पंखे के नीचे अब थोड़ा सा फैला दूंगी ताकि ये अच्छे से एकदम सूख जाए, इसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो ऐसे हमें अच्छे से ऐसे फैला के इसे पंखे के नीचे रखना है। तो मैंने पंखे के नीचे रख दिया था, ये एकदम अच्छे से सूख गया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसे वापस से एक बर्तन में डालेंगे पूरा मटर को। तो मटर को मैंने पूरा डाल दिया। अब हमें मसाले को पीस लेना है दरदरा। तो आप चाहें तो मिक्सी में डाल के पीस लें या फिर आपके पास जो कूटने वाला हो, अदरक कूटने वाला हो, आप उसमें भी पीस सकते हैं। लेकिन एकदम पाउडर मत बनाइएगा, थोड़ा सा दरदरा रखिएगा इसे। तो यहाँ मैंने मिक्सी जार लिया, उसमें डाल दिया और पीसने के बाद ये देखिए इस तरह से दरदरा पीसना है। अब इसे साइड में रख देते हैं। अब वापस से मैंने फिर से पैन चढ़ाया। अब यहाँ हम डालेंगे सरसों का तेल। ये सरसों का तेल है, तो सरसों का तेल हम गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ आधा कप लग जाएगा सरसों का तेल, या आप चम्मच से माप करेंगे तो चार पाँच चम्मच होगा ये। ये देखिए, तो तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, या मटर की मात्रा जितनी रहे तो आप उस हिसाब से तेल को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ज़्यादा मटर रहेगा तो थोड़ा तेल फिर ज़्यादा लगेगा, तो यहाँ मटर कम है तो तेल को हम एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे। और ये है हींग फ्रेंड्स, तो हींग तो सबके किचन में होता है। तो तेल गर्म होने के बाद में हम गैस को बंद कर देंगे और तेल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसमें एक चुटकी हींग हमें डालना है, ज़्यादा नहीं। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें से जैसे धुआं निकलने लगे तो आप समझ जाएं कि तेल एकदम गर्म हो गया है। तो फिर गैस को बंद कर दें। अचार में थोड़ा सा गर्म किया हुआ तेल डालने से अच्छा रहता है। तो ये देखिए हींग मैंने निकाल दिया और डाल दिया मैंने।
पेन को मैंने गैस से नीचे उतार लिया है, तेल थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब इसे मैंने हींग डाल दिया। अब इसे हम एक साइड रख देते हैं। उसके बाद हम मसाले में, ये मटर में मसाले डाल लेते हैं। तो जो हमने मसाले पीसे हैं उसे हमें डालना है इसमें। इसके बाद इसमें हल्दी पाउडर डालना है और मिर्च पाउडर। आप चाहें तो इसमें साबुत धनिया भी भूनते समय ले लें एक चम्मच, लेकिन मुझे अचार में धनिया पसंद नहीं आता, इसलिए मैंने यहाँ नहीं लिया है। लेकिन आप चाहें तो ले सकते हैं। बहुत से लोग धनिया भी डालते हैं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता धनिया डालना, तो मैं धनिया नहीं ली हूँ यहाँ। तो यहाँ मैंने डाला हल्दी पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच भर के मैंने डाला है छोटी चम्मच से, चम्मच का साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो हल्दी पाउडर डाल दिया। अब इसमें डालेंगे मिर्च पाउडर। तो मिर्च भी आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए एक चम्मच मैंने मिर्च पाउडर डाला। ये काफ़ी तीखी है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, एक चम्मच ही मैंने डाला है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इसके बाद जो मसाला हमने पीसा है उसे डाल देना है। तो ये मसाला डाल देते हैं और इन सबको डाल के उसके बाद जो हमने तेल गरम किया है उसे डालना है और एकदम अच्छे से इसे मिक्स करना है हमें। और इस अचार को बनाने के लिए, और यहाँ मैं नमक डाल रही हूँ फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे। और इस अचार को बनाने के लिए आपको या तो अमचूर पाउडर चाहिए या फिर अमचूर पाउडर नहीं है तो नींबू चाहिए, और अगर नींबू भी नहीं है तो फिर आप सिरका डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, सिरका से ये देखिए हमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ आधी चम्मच, ताकि कलर अच्छा आए। अब तेल डाल देते हैं, तो पूरा वो हींग सहित डाल देंगे इसे अच्छे से, पूरा अच्छे से डाल देना है। अगर कश्मीरी लाल मिर्च आपके पास नहीं है तो आप ना डालें, अगर है तो फिर डाल ही दें, कलर अच्छा आ जाएगा अचार का। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। तो मैं मैं वही सिरके के बारे में बता रही थी फ्रेंड्स आपको, अगर आपके पास सिरका है तो सिरका ही डालें। सिरके से क्या होता है, अचार ख़राब नहीं होता, बहुत ही लंबा चलता है ये। और अगर नहीं है तो फिर आप अमचूर पाउडर डालें या नींबू डालें। तो मैं यहाँ अमचूर पाउडर डाल रही हूँ एक चम्मच, इसलिए मैं डाल रही हूँ अमचूर पाउडर क्योंकि अमचूर पाउडर सबके पास में रहता है, सबके किचन में रहता है, या नींबू भी सबके पास में रहता है। तो इससे भी अचार के टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और अचार ख़राब नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि अमचूर पाउडर डाल रहे हैं तो अचार ख़राब हो जाएगा, अचार ख़राब नहीं होगा। इन सबको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से, और इसे हमें आधे घंटे के लिए ढक के छोड़ देना है ताकि मसाला जो है अच्छे से तेल में फूल जाए और मटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद आप इसे कोई भी कांच की जो बोतल आती है या बरनी आती है आप उसमें रख सकते हैं और अचार आपका खाने के लिए तैयार हो जाएगा। आप दूसरे दिन से इसे खा सकते हैं। तो मैं यहाँ कांच के बाउल में निकाल रही हूँ आपको दिखाने के लिए। तो ये ज़्यादा नहीं है, ये तो हमारे यहाँ एक दो दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। ज़्यादा जैसे मैं बनाती हूँ तो फिर मैं कांच की जो बोतल आती है उसमें रख देती हूँ फिर मैं।
इसे मैं इसमें पूरा निकाल ले रही हूँ। आप देख रहे होंगे कि ये अचार कितना झटपट तरीके से बन गया तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा और ऐसा भी नहीं है कि इसमें सामान कोई अलग से लेना पड़ा। जो किचन में मसाला है उसी में ये बनकर तैयार हो गया और ये बहुत ही tasty लगता है खाने में फ्रेंड्स। अगर आप नाश्ते में सब्ज़ी नहीं बना पा रहे हैं तो आप पराठे के साथ इसे सर्व करें। ये सब्ज़ी की कमी भी पूरी कर देगी और आपको मतलब बहुत अच्छा लगेगा खाने में। तो ये देखिए, ये मटर का अचार हमारा एकदम बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो पहले मैं पूरा अच्छे से निकाल ले रही हूँ। मैंने आधा किलो मटर लिया था, आधा किलो मटर के इतने दाने हुए थे। अब इसे ढक दिया मैंने, ढक के आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद फिर इसे ओपन करके देखेंगे। तो इसे मैंने ढक के अच्छे से छोड़ दिया। अब आधा घंटा हो गया है, मैं इसे ओपन करके आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, आधे घंटे के बाद में मैंने इसे खोला है और मसाला हमारा एकदम अच्छे से फूल गया है। आपको मैं पास से दिखा रही हूँ, आप देख रहे होंगे मटर का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, क्योंकि हमने जो इसे चीनी वाला पानी में उबाला था, इसके चलते ये एकदम हरा हरा ही दिख रहा है। और ये आपको दस दिन के बाद भी इसी कलर में दिखेगा, कलर इसका बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। तो I hope friends आपको ज़रूर पसंद आएगा आज का ये वीडियो। और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।